तो आप सभी का स्वागत है और नमस्कार। और हम बात करने जा रहे हैं यहाँ पे हम S S C S S C C G L 2023 का जो टीयर वन है उसके एग्ज़ाम के लिए, और हमारा जो पेपर है जिस पे हम चर्चा करेंगे, जिस पे बात करेंगे, वो है हमारा जनरल अवेयरनेस का, जिसमें हम भारतीय इतिहास को कवर करेंगे। तो One Liner रहेंगे जो भी हम इसमें पढ़ेंगे वो। तो और चूँकि 25 क्वेश्चन आने हैं तो आपका ये चैप्टर ये भी अच्छा होना चाहिए। देखते हैं, हम शुरुआत करते हैं प्राचीन इतिहास से। प्राचीन इतिहास में हम जिस जिस टॉपिक पर बात करेंगे उसमें सिक्का, यानी कि जो सिक्का है और प्राचीन अभिलेख हैं, और इसके अलावा जो प्राचीन साहित्य हैं उनसे संबंधित जो जानकारी है उस पर चर्चा करेंगे हम। तो सबसे पहले हम सिक्के की बात करें, जो कि भारतीय इतिहास के जानने का एक स्रोत है। तो तो जो सिक्का है या कॉइन है उसके अध्ययन को, यानी कि जो सिक्का है इनका जो अध्ययन किया जाता है उसको मुद्रा शास्त्र या न्यूमिस्मेटिक्स भी कहा जाता है। इसके अलावा ये जो मुद्रा या सिक्के हैं इनके बनावट और उनमें जो धातु प्रयुक्त किए जाते हैं उसके आधार पर ऐतिहासिक घटनाओं की हमें जानकारी मिलती है। और ऐसे सिक्के जिन पर किसी भी मुद्राओं या कोई भी लेख नहीं होता था, सिर्फ आकृतियाँ विद्वान होती थी, उनको पंचमार्क या आहत सिक्के कहा जाता था। इसके अलावा जब भारत में हमारी खुदाई हुई तो बहुत सारी मात्रा में सोने चांदी तांबे सोने चांदी तांबे और शीशे के बहुत सारे सिक्के मिले, और इसके अलावा इनके सांचे भी मिले। और जो अधिकांश सांचे हैं वो कुषाण काल से संबंधित है, यानी कि ईसा की आरंभिक तीन शताब्दियों से ही संबंधित हैं। इसके अलावा जो भारत में जो शुरू में जो सिक्के मिले उनमें प्रतीक चिन्ह मिलते हैं शुरुआती सिक्कों में, लेकिन जब बाद में जब सिक्के मिले तो उन पर राजा और जो देवता देवता थे, जो देवताओं हैं, देवताएं हैं, उनके नाम और तिथियां अंकित मिलती है। और ये जो सिक्कों पर लेख और तिथियां उत्कीर्ण करने की जो परंपरा है, सबसे पहले भारत में यूनानी शासकों ने प्रारंभ की। और यानी कि सवाल अगर ऐसा आता है कि सिक्कों पर लेख और तिथियां उत्कीर्ण करने की परंपरा किन शासकों ने प्रारंभ की, तो ये यूनानी शासक थे। इसके अलावा भारत के अगर हम संदर्भ में बात करें तो जो सबसे ज़्यादा सिक्के मिले हैं वो मौर्योत्तर काल के मिले हैं, यानी कि मौर्य काल के बाद के मिले हैं, जो मुख्यतः सीसे, पोटीन, तांबे, कांसे, चांदी और सोने से बने हुए हैं। इसके अलावा ये जो गुप्त शासक हैं इन्होंने सबसे अधिक मात्रा में सोने के सिक्के जारी किए, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर सबसे शुद्ध सोने के सिक्के की अगर हम बात करें तो इसे कुषाण शासकों ने जारी किया, और जो सातवाहन शासक थे जिन्होंने सबसे अधिक सीसे के सिक्के जारी किए थे। इसके अतिरिक्त अगर हम अभिलेखों की बात करें तो अभिलेख क्या है कि इसमें कुछ जो दस्तावेज होते हैं, जो प्राचीन हो या फिर जो जिसे दीवार पे लिखा हो या फिर कहीं कुछ किसी चीज़ पे लिखा हो, अभिलेख हो गया। तो अभिलेख जो है, अभिलेख के अध्ययन को पुरालेख शास्त्र या एपिग्राफी कहा जाता है। और ये जो अभिलेख होते हैं इनके और जितने भी पुराने दस्तावेज हैं इनकी जो तिथियां होती हैं उनके अध्ययन को पुरालिपि शास्त्र या पेलियोग्राफी कहा जाता है। और हमारे देश में जो अधिकांश अभिलेख मिले हैं इनकी जो भाषा है प्राकृत है, प्राकृत भाषा है। और उसके बाद जो यानी कि ईसा सदी खत्म होते होते तक जो भी अभिलेख मिले हैं वो संस्कृत भाषा में है और इनका निरंतर विस्तार होता गया है। अब अगर हम बात कर लें कि ये जो भारतीय अभिलेख, भारत में जो अभिलेख मिले हैं पाक प्राकृत भाषा में और संस्कृत भाषा में, इनमें लिपियाँ कौन सी प्रयुक्त की गई थी, तो इनमें जो लिपियाँ प्रयुक्त की गई हैं वो हैं ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, यूनानी और आर्मेइक लिपि। और अगर हम ब्राह्मी लिपि की बात करें तो जो अशोक के जो बहुत सारे जो अभिलेख मिले हैं वो ब्राह्मी लिपि में ही मिले हैं। और ये जो लिपि है ब्राह्मी लिपि, ये लिपि बाएं से दाएं दाएं तरफ लिखी जाती थी। इसके अलावा खरोष्ठी लिपि की बात करें तो जो सम्राट अशोक है उसका कुछ शिलालेख खरोष्ठी लिपि में भी लिखे गए हैं और ये जो लिपि है ये दाएं से बाईं ओर लिखी जाती थी। ध्यान रखिएगा कि जो ब्राह्मी लिपि है वो नॉर्मली बाएं से दाएं लिखी जाती थी और जो खरोष्ठी लिपि है ये दाएं से बाईं ओर लिखी जाती थी, उर्दू की तरह, उर्दू या अरबी की तरह। और यूनानी एवं आर्मेइक लिपि की अगर हम बात करें तो ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जो अशोक के शिलालेख मिले हैं वहाँ यूनानी एवं आर्मेइक लिपि में शिलालेख या जो भी लेख मिले हैं वो उपलब्ध हैं। तो एक सवाल यहाँ पे ये भी आ सकता है कि अशोक के अभिलेख किन भाषाओं में उपलब्ध हुए हैं, तो अशोक के जो अभिलेख हैं वो चारों पांच भाषा में उपलब्ध हुए हैं, ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, यूनानी एवं आर्मेइक, सॉरी चार चार लिपियाँ में उसके अभिलेख मिले हैं। और कुछ हम अभिलेख जो प्रमुख अभिलेख हैं और उनसे संबंधित जो शासक हैं उनकी बात कर लें तो एक है हाथी गुम्फा अभिलेख जो कि कलिंग नरेश खालवे खारवेल से संबंधित है और जो कि उदयगिरी से मिला है। और ऐहोल अभिलेख की बात करें जो कि पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। और नासिक अभिलेख की बात कर लें तो ये गौतमी बलश्री से संबंधित है। और जूनागढ़ अभिलेख की बात करें तो ये रुद्र दामन से संबंधित है।
और ये जो जूनागढ़ अभिलेख है, इससे रुद्रदामन के अलावा अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य के संदर्भ में भी जानकारी मिलती है। अब प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ अभिलेख की बात कर लें, प्रयाग स्तंभ अभिलेख जो है इसकी अगर हम बात करें तो इससे समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है, जबकि मंदसौर जो अभिलेख है उससे हमें मालवा नरेश यशोवर्मन के बारे में जानकारी मिलती है। और ग्वालियर अभिलेख की बात करें तो इससे प्रतिहार नरेश भोज के बारे में जान जानकारी मिलती है। तो चूँकि दो भोज राजा हुए हैं, एक प्रतिहार वंश में और एक परमार वंश में, तो परमार वंश के जो भोज राजा थे उनका संबंध मध्य प्रदेश के भोजपाल या भोपाल शहर से संबंध है उनका, जिनका शासन धार में था। और देवपाड़ा अभिलेख की बात करें तो ये बंगाल के शासक विजय सेन से संबंधित है ये अभिलेख। और भीतरी व जूनागढ़ अभिलेख की बात कर लें तो यह स्कंदगुप्त से संबंधित है। इसके अलावा बाकी हम पार्ट टू में बात करेंगे जो पुरातत्विक कुछ स्तंभ अभिलेख हैं वो कहाँ से पाए गए। इसके अलावा जो साहित्य हैं, यानी कि जिनसे प्राचीन भारतीय साहित्य, प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, उनके बाद बारे में हम इसी वीडियो के क्रम से पार्ट टू में बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार और जय हिंद।